आपकी जेब खाली रहती है इन कारणों से। अपने हिस्से का प्रसाद दूसरों को दे देना, रात को सोने से पहले नोट गिनना, काम से लौटते वक्त घर पर खाली हाथ आना, झूठे हाथ सिर पर फेर लेना, सूर्यास्त के बाद पड़ोसी के घर से दही लाना, शाम के वक्त झाड़ू लगाना, भोजन करने के बाद थाली में ही हाथ धो लेना, पर्स में फालतू के पुराने बिल रखना, जूते चप्पल को उल्टा पड़ा देख सीधा ना करना, खाना खाने के बाद थोड़ा खाना थाली में छोड़ देना, झाड़ू को आँखों के सामने रख देना, झाड़ू में पैर लग जाए तो उसके पैर ना छूना। पति पत्नी के सुखी जीवन के लिए बेडरूम से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें। वास्तु के अनुसार बेडरूम घर के दक्षिण या पश्चिम दिशा में होना चाहिए। बेडरूम का प्रवेश द्वार दीवार के उत्तर, पश्चिम या पूर्व दिशा में होना चाहिए। वास्तु के अनुसार हमेशा दक्षिण या पूर्व दिशा में सिर करके सोएँ ताकि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के अनुसार आप दीर्घायु और गहरी नींद प्राप्त कर सकें। वास्तु के अनुसार बेडरूम में शीशा उत्तर या पूर्व दिशा की दीवार से सटाकर रखें। आप इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बेड से कम से कम दो हाथ की दूरी पर रखें, क्योंकि ये तनाव का कारण बनते हैं। शयन कक्ष में देवी देवताओं की तस्वीरें, पितरों की तस्वीरें, बहती नदी या झरने की तस्वीरें, नुकीले बर्फ़ के पहाड़ या एक्वेरियम ना रखें। कभी भी बेड को बीम के नीचे नहीं लगाना चाहिए। बीम अलगाव का प्रतीक होता है। धन्यवाद।